आप देखोगे Non-veg खाने में काफी अच्छा Nutrition Hota Hai. आप देखो मिसाल के तौर पे vitamin B twelve, vitamin B twelve जो है ना, ये जो है एनिमल सोर्सेज में ही मिलता है। विटामिन बी ट्वेल्व गोश्त में मिलेगा, मच्छी में मिलेगा, एग्स में मिलेगा विटामिन बी ट्वेल्व। और दो, हर तीन वेजिटेरियन में से दो के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी निकली। लेकिन गोश्त खाने वालों को देखें तो बीस में से एक में बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी निकल रही है, लेकिन वेज खाने वाले से वेजिटेरियंस है तो तीन में से दो में डेफिशिएंसी निकल रही है बी ट्वेल्व की। बात है नेचुरली हो जाता है, सप्लीमेंट लेने की कोई जरूरत नहीं है, नेचुरल तरीके से आपके पास बी ट्वेल्व, विटामिन बी ट्वेल्व आ जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व की बहुत अहमियत है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि विटामिन बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी हो तो कमजोरी होती है, ब्रेन फंक्शन कमजोर होता है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स आते हैं, साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स आते हैं। बी ट्वेल्व इतना अहम होता है। आगे देखोगे जो क्रिएटिन है, तो क्रिएटिन भी एनिमल फूड्स में ही मिलता है। ये क्या चीज के लिए? मसल सेल्स के लिए, हाँ, स्ट्रेंथ, एंड्योरेंस पैदा करने के लिए, ये मसल बिल्डिंग के लिए क्रिएटिन की जरूरत होती है। तो ये क्या है, एनिमल्स के सोर्स में ही एक्सक्लूसिवली होता है। अब, अब सप्लीमेंट्स लेना पड़ता है वेजिटेरियंस को, ये कवर करने के लिए सप्लीमेंट्स लेना पड़ता है। क्रिएटिन की वजह से कई सारे फायदे होते हैं। उसी तरह विटामिन डी थ्री हो गया, कार्मोसिन हो गया, डी एच ए हो गया, ये सब वहां पर सिर्फ आपको एक्सक्लूसिव सिर्फ गोश्त में मिलेगा। और एनिमल ओरिजिन प्रोडक्ट्स देखोगे तो उसके अंदर आप देख सकते हो कि कई सारे एनिमल ओरिजिन प्रोडक्ट्स में, मैं इसका आगे बताऊंगा कि इसके अंदर किस तरह से आप सबसे ए क्लास प्रोटीन्स आपको कहाँ मिलेगी, आपको गोश्त में मिलेगी। ये सारी चीजें और भी बहुत सारी चीजें हैं। अभी मैंने 24 पॉइंट्स प्रेजेंट किया और बहुत एक लंबा वक्त जा चुका है ओपनिंग कमेंट्स में।
अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस क्लिप की फुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर जरूर आएं। iPlus TV ने एक नया यूट्यूब चैनल शुरू किया है जिसका नाम है iPlus TV इख्तिलाफ का हल। इस चैनल पर सिर्फ इख्तिलाफी मसाइल पर वीडियोस आएगी, लेकिन दलाइल के साथ और भाईचारगी के साथ। आपको मैं दावत देता हूं कि आप भी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को शेयर करें और नोटिफिकेशन आइकन को ऑल सेलेक्ट करें ताकि आपको हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। जज़ाकल्लाहु खैर, वस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह।